आपकी वेबसाइट के लिए blogger है या Wordpress है, उसके लिए बेस्ट एड नेटवर्क कौन सा है, गूगल एडसेंस का अप्रूवल क्यों नहीं मिलता और गूगल एडसेंस के अल्टरनेटिव क्या है, जहां से हाई सीपीसी और ट्रस्टेड वेबसाइट होनी चाहिए जो हमें प्रॉपर पेमेंट दे। सबसे पहले कि गूगल एडसेंस के अल्टरनेटिव्स कौन से हैं। बहुत सारे अल्टरनेटिव है, आप मेरे बैक स्क्रीन पे देख सकते हैं। हो सकता है इनमें से काफ़ी अल्टरनेटिव आप यूज़ करते हैं। सिर्फ गूगल एडसेंस से नहीं, और बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं, एड नेटवर्क है जो आपको ये सर्विस प्रोवाइड करती है, रेगुलर पेमेंट देती है और बहुत सालों से चलती आ रही है। ऐसा नहीं है कि वो आज या कल में वेबसाइट बनी और आपको डिच कर दे, धोखा दे दे, आपके पैसे रोक ले, ऐसा कुछ भी नहीं है। मंथली आपको पेमेंट मिलेगी। बस सबका एक ही फंडा होता है, उनके रूल्स को फॉलो करो। अगर आपकी हैबिट रूल्स को फॉलो करना नहीं है तो फ्रेंड्स गूगल एडसेंस के किसी भी एड नेटवर्क के आपको अप्रूवल नहीं मिलने वाला। तो अपना एक सबसे पहले नेचर बनाओ कि रूल्स को फॉलो करना। अगर आप पैसा कमाना चाहते हो डिसिप्लिन के साथ और रूल्स के साथ आपको चलना पड़ेगा, नहीं तो आपको हमेशा कोई ना कोई प्रॉब्लम रहेगी। कुछ ऐसे एड नेटवर्क होते हैं जिनके रूल्स नहीं होते, बस साइट का लिंक दो, सबमिट करो, एड्स लगाओ, पर उसमें आने वाले टाइम में आपको कोई ना कोई इश्यू दिखेगा। पर जो प्रॉपर वेबसाइट्स होती है उनके रूल्स को आपको फॉलो करना ही पड़ेगा। पर सबसे बड़ा सवाल आता है कि आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल क्यों नहीं मिलता, क्योंकि अभी तक मेरे पास ये कमेंट्स आ रहे हैं और आपने नोटिस करा होगा बहुत टाइम से मैं गूगल एडसेंस का अप्रूवल कैसे ले इसके ऊपर वीडियो नहीं बना रहा, क्योंकि आज से लगभग दो साल पहले मैंने ये वीडियो बनाया था लॉकडाउन में कि आप गूगल एडसेंस का अप्रूवल कैसे ले सकते हैं। और आप बिलीव करेंगे जिसने भी इस वीडियो को फॉलो करा, इनफैक्ट मेरे को भी जब गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेना होता है अपनी नई वेबसाइट में तो मैं यही टिप्स फॉलो करता हूँ और मुझे हमेशा अप्रूवल मिलता है। तभी मैंने कहा सबसे पहले आप अपना एक नेचर बनाएं कि आपने रूल्स को फॉलो करना है। अगर आप रूल को फॉलो नहीं कर रहे गूगल एडसेंस के अप्रूवल के लिए तो आपको कुछ प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। या तो आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल गया तो उसके बाद भी कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होती है जो आपको फेस करनी पड़ती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप अप्रूवल के लिए अप्लाई कर रहे हैं गूगल एडसेंस के लिए तो फ्रेंड्स वहां पे आपको सबसे बड़ी प्रॉब्लम आएगी लो वैल्यू कंटेंट की, plus under construction, no content, scrap content, policy violation, इस तरह की बहुत सारे इश्यूज आते हैं। अगर आपको अप्रूवल मिल गया तो उसमें फ्रेंड्स आपको एड्स लिमिट की प्रॉब्लम आ सकती है, invalid traffic, invalid click activity, ये सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है और इन सबके सॉल्यूशंस मैं बता चुका हूँ, प्रूफ के साथ आपको दिखा रहा हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि गूगल एडसेंस से आपकी अर्निंग ज़्यादा हो तो उससे रिलेटेड भी मैं बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूँ, इसलिए अब मैं गूगल एडसेंस से रिलेटेड कोई भी ऐसा मेजर वीडियो नहीं बनाता, क्योंकि ये सारे टॉपिक मैं कवर कर चुका हूँ। और मुझे आज का वीडियो इसलिए बनाना पड़ रहा है क्योंकि इस तरह के मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं कि भाई हमें गूगल एडसेंस का अल्टरनेटिव बताओ, गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल रहा। जहां पे रूल्स फॉलो करने की बात आएगी फ्रेंड्स, अगर आप गूगल एडसेंस के रूल्स को फॉलो नहीं कर रहे तो आप दूसरे एड नेटवर्क के भी रूल्स को कैसे फॉलो करेंगे? अगर उसके रूल्स को फॉलो कर सकते हैं तो गूगल एडसेंस के रूल्स को भी फॉलो करें और फॉलो करने से आपको अप्रूवल मिल जाएगा, वो भी हंड्रेड परसेंट। पर कितने मेरे ऐसे भाई हैं जिनको पता ही नहीं लगता कि गूगल एडसेंस ने उनके वेबसाइट को रिजेक्ट क्यों करा। तो उस केस में आपको एक चीज का ध्यान देना पड़ेगा। आप अपने गूगल एडसेंस के अकाउंट में जाएंगे, साइट्स के सेक्शन में जाएंगे। जब भी आपको गूगल एडसेंस से ईमेल आता है कि आपकी वेबसाइट अप्रूव नहीं हुई, तो फ्रेंड्स साइट्स में जाके आप देख सकते हैं कि उसका एक्चुअल में रीजन क्या है। इंटरनेट से कुछ इमेजेस मैंने डाउनलोड करी है, इसलिए मैंने सारी वेबसाइट्स के नाम हाइड कर दिए। गूगल एडसेंस में जब आप साइट्स में जाएंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको इस तरह का ये मैसेज दिखाई देगा। ईमेल में भी कई की बार क्लियर बता दिया जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे अंडर कंस्ट्रक्शन का एक मैसेज आया हुआ है कि आपकी वेबसाइट इसलिए अप्रूव नहीं हुई क्योंकि आपकी वेबसाइट अंडर कंस्ट्रक्शन में है, और इसके बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ अपने प्रीवियस वीडियो में। या फिर आपको साइट्स के अंदर जाके इस तरह का मैसेज आएगा। इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ, प्रैक्टिकल ऐसा कुछ भी नहीं बता रहा। आप मेरे प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, किसी के भी वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही है एडसेंस अप्रूवल के टाइम, बस उसका नाम लिखना है और उसके आगे आप Techno Vedant लिख दे। आपको यूट्यूब ओपन करना है और ऊपर सर्च में आपको ईमेल के थ्रू जो भी प्रॉब्लम आ रही है, एग्जाम्पल मैंने लिखा है नो कंटेंट एडसेंस और Techno Vedant आपने आगे मेरे चैनल का नाम लिख के सर्च करना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको उसी से रिलेटेड वीडियो मिल जाएंगे। जो भी लेटेस्ट वाला वीडियो होगा आप उसे देखें। ये तीन साल पहले बना था, ये एक साल पहले बना था, तो इस वाले वीडियो को आप देख सकते हैं। और अगर आपको किसी और तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो बस आप नो कंटेंट को हटा के अपनी प्रॉब्लम को यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जैसे मैंने लिखा under construction AdSense Techno Vedant, same वही है, तीन साल पुराना वीडियो है। थोड़ा सा पेज को नीचे करेंगे, यहाँ पे आपको लेटेस्ट वाला वीडियो दिख जाएगा। आप जब भी रूल्स को फॉलो नहीं करोगे या फिर अपनी स्मार्टनेस दिखाओगे तो गूगल एडसेंस के कोई भी एड नेटवर्क आपका डिसेबल हो सकता है या फिर वहां से आपको अप्रूवल नहीं मिलेगा। रूल्स को फॉलो करो और अप्रूवल लो, उसके बाद अर्निंग करो। पर एक चीज का ध्यान जरूर रखें, अगर आप किसी भी एड नेटवर्क का अप्रूवल लेना चाहते हैं तो जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। आपकी वेबसाइट में ट्रैफिक नहीं आ रहा और आपको अप्रूवल मिल भी गया तो आपकी अर्निंग कैसे होगी? तो सबसे पहले आपका टारगेट यही है कि कंटेंट इस तरह से लिखो जिससे आपकी वेबसाइट में ट्रैफिक आए, और जब ट्रैफिक आएगा तो आप किसी भी एड नेटवर्क को यूज करके अर्निंग कर सकते हो। लालच के चक्कर में आप किसी भी बॉट वेबसाइट या फिर इनवैलिड क्लिक करेंगे तो अपने फ्रेंड्स को बोलेंगे, रिलेटिव्स को बोलेंगे, उसका कोई फायदा नहीं होगा, वहां से अर्निंग नहीं होने वाली। कुछ ही टाइम में आपका गूगल एडसेंस या कोई भी एड नेटवर्क उड़ जाएगा। तो ये गलतियां बिल्कुल भी ना करें। I hope आपके जो कमेंट्स आ रहे थे उनके जवाब मैं आपको दे चुका हूँ।